मैं पिछले कुछ दिनों में ऑक्सीजन के बेड भी खुब बढ़ाए हैं कली जी टीबी और हॉस्पिटल के सामने 500 नए आईसियू के बेड चालू किये हैं अब दिली में आईसियू और ऑक्सीजन के बेड्स की कमी नहीं है दिली में वैक्सिनेशन पूरे जोर शोर से में खूब उठसा है मैंने खुद देखा है दिली सरकार के स्कूलों में जहां वैक्सिनेशन हो रहा है मैं कई स्कूलों में गया लोगों से बात की लोग बहुत खुश हैं और अच्छे से अपना वैक्सिनेशन करवा रहे हैं मैं अपने स्कूल स्टाफ और फ्रंट लाइन वरकर्स का धन्यवाद करना चाहता हूँ जो वैक्सिनेशन में लगे हुए हैं अभी हम सवा लाख डोज रोज वैक्सिनेशन कर रहे हैं इसको जल्दी हम रोज तीन लाख से अधिक लोगों को वैक्सिन लगाना शुरू कर देंगे हमारा लक्ष है कि आने वाले तीन महीने मे सभी दिल्ली वालों को वैक्सिनेशन लगा दिया जाए लेकिन एक बड़ी समस्या आ रही है और वो है वैक्सिन की कमी की दिल्ली में हमारे पास अब केवल कुछ दिन के वैक्सिन बचा है और ये समस्या देश व्यापी है पूरे देश में इस वक्त वैक्सिन की भारी कमी ह हो रही है कि कुछ राज्य तो ऐसे हैं जहां वैक्सिन न होने के कारण अभी तक वैक्सिनेशन शायद शुरू भी नहीं हो पाया कि वैक्सिन की कमी देश के सामने इस वक्त बहुत बड़ी चुनोती बन गई आज केवल दो कंपनियां वैक्सिन बना रही हैं यह दोनों मिलके महीने में केवल 6-7 करोड वैक्सिन बनाती हैं तो इस तरह तो हम देश के हर वैक्सिन को वैक्सिन लगाने में हमें दो साल से जादा टाइम लग जाएगा तब तक तो कोविड की पता नहीं कितनी लहरें आ जाएंगी कितनी बरबादी हो जाएगी इसलिए जरूरी है कि हम वैक्सिन का पादन युद्ध स्तर पे बढ़ाएं और देश के हर नागरिक को अगले कुछ महीने में वैक्सिन लगाने की राष्ट्र यूजना बनाएं जब तक हर भारते को वैक्सिन नहीं लगती तब तक ये जंग जीती नहीं जा सकती मैं आज एक सुझाव देना चाहता हूँ वैक्सिन बनाने का काम केवल दो कमपनिया ना करें कई कई कमपनियों को वैक्सिन बनाने में लगाया जाए केंदर सरकार इन दोनों कमपनियों से वैक्सिन बनाने का फार्मूला ले ले और उन सभी कमपनियों को दे दे जो सुरक् तरीके से वैक्सिन बना सकती हैं। ऐसे कठिन समय में केंद्र सरकार के पास पावर है कि वो ये कर सकती है। वैक्सिन बनाने का फार्मूला सारवजी निक करके उन कंपनियों को दे सकती है जो वैक्सिन बनाना चाहती है। और ये सुनिश्चित किया जाए कि भारत में जो भी सब भी भारतियों को वैक्स से लगा पाएंगे आपको याद हो जब पहली लहर आई थी हमारे देश में पीपी किट की कितनी किल्लत थी कितना संघर्ष करना पड़ता था पीपी किट लेने के लिए सोचो अगर उस टाइम के वल्द दो कंपनियों को पीपी किट बनाने का अधिकार होता तो क्या आज देश में पीपी किट मिलते लिकिन ऐसा नहीं हुआ आज कई भारते कंपनिया पीपी किट बना रही हैं इसलिए हम किसी और पे पीपी किट के लिए निर्भर नहीं हैं भार उन्हें अफसर दिया गया तो वे अपना भरपूर सहयोग देंगे वैक्सिन का उत्पादन करने वाली कमपनियों के लाब का एक अंश हम रॉयल्टी के रूप में उन दोनों कमपनियों को दे सकते हैं जुनोंने मूल फॉर्मूले की खोज की हैं मुझे पूरा विश्वास है कि इस तरह हम अगली करोना की लहर के पहले भारत के हर नागरिक को सुरक्षा कवच प्रदान कर पाएंगे मेरा केवल एकी मकसद है कि किस तरह हम सब मिलकर हर भारते को करोना से बचा पाएंगे